नमस्कार, मैं अनुराग, आप लोग देख रहे हैं Pomtoy Anurag YouTube channel. दोस्तों, बहुत सारे मेल डॉग ऐसे हैं जो कि मेटिंग सही तरीके से नहीं करते हैं, या फिर वो मुंह पकड़ के ही हम्पिंग करना स्टार्ट कर देते हैं, या फिर बाहर में ही लॉक कर लेते हैं, या फिर बाहर में ही इजैकुलेट कर देते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने प्यारे से डॉग को मेटिंग के लिए कैसे तैयार करें, क्योंकि आपको पता ही है कि अगर आपका डॉग मेटिंग नहीं करता है तो अप्रॉक्सीमेट दस हज़ार तो आपका लॉस होता ही होता है। लेकिन मेरा ये मानना है कि आप लोगों ने जितने में डॉग ख़रीदा है उतना का आपका लॉस एक बार में होता है। जैसे कि यदि आप लोग अगर पचास हज़ार का डॉग ख़रीदते हो तो उसके एक मेटिंग का चार्जेस पचास हज़ार रुपया होता है, और यदि आप लोग साल में दस मेटिंग एक डॉग से लेते हो तो पाँच लाख रुपए का आपका नुकसान हो गया। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बतलाऊंगा कि आपका डॉग क्यों ना लो बजट में ही आप लोग ख़रीदे हो, लेकिन उसको मेटिंग के लिए कैसे तैयार करें यदि वो मेटिंग नहीं कर रहा है तो। दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा जिसे मैंने देखा कि वो मेटिंग करने के लिए सक्सेसफुल हो चुका है। दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यदि आपका डॉग मेटिंग नहीं कर रहा है तो इसके पीछे मोस्टली दो ही रीजन्स हो सकता है। सबसे पहला रीज़न कि आपका डॉग फीमेल डॉग के पास बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं रहा होगा। अब दोस्तों, दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि आपके पास यदि फीमेल डॉग है, जब वो हीट पे आती है तब से लेकर के आप अपने मेल डॉग को वहीं पे छोड़ देते हो, उसी के पास रहने देते हो। दोस्तों, ये भी एक कारण है जिसके वजह से मेल डॉग को मेटिंग करने आता है फिर भी वो मेटिंग नहीं करता है। तो आज के इस वीडियो में चलिए मैं आपको दोनों का सॉल्यूशन बता रहा हूँ जिसके वजह से आप अपने डॉग को मेटिंग पर्पस के लिए रेडी कर सकते हो। दोस्तों, सबसे पहले प्रॉब्लम का मैं सॉल्यूशन आपको बता देता हूँ। दोस्तों, बहुत सारे डॉग को आपने देखा होगा कि इतना ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है कि वो माउथ पकड़ के ही हम्पिंग करना स्टार्ट कर देता है। जैसे कि मेरा टॉमी, पहले इसको मेटिंग नहीं आता था, ये क्या करता था कि माउथ पकड़ के ही हम्पिंग करना स्टार्ट कर देता था। इतना ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता था कि बाहर में ही इजैकुलेट कर देता था, जिसके वजह से इसका सारा एनर्जी वेस्ट हो जाता था। लेकिन दोस्तों, फिर मैंने क्या किया, कि इसको मैं अपने फीमेल डॉग के पास पहले से छोड़ दिया, जब वो हीट पे थी तब नहीं, नॉर्मली मैं उसको हमेशा उसके साथ ही रखा। ये प्लेइंग प्लेइंग में भी हम्पिंग करता था, उसके साथ खेलता था, तो इसका थोड़ा सा प्रैक्टिस बन गया। और दोस्तों बहुत सारे पेट पेरेंट ऐसे हैं जो कि अपने डॉग का एटलीस्ट मंथ में एक बार मास्टरबेट कर देते हैं मेटिंग करवाने से तीन चार महीने पहले से। ऐसा इसलिए करवाते हैं क्योंकि इसका जो स्पर्म है वो रेगुलेट अच्छे तरीके से हो, जिसके वजह से वो एक फीमेल के अंदर जब जाए तो अच्छे तरीके से फीमेल कंसीव करे। नहीं तो बहुत टाइम ऐसा होता है कि फर्स्ट टाइम यदि डॉग मेटिंग करता है तो फीमेल कंसीव नहीं करती है, क्योंकि एग फर्टाइल नहीं होता है। तो पाँच मंथ छः मंथ पहले से यदि डॉग को मास्टरबेट किया जाए सही तरीके से तो फिर वो अच्छे तरीके से मेटिंग करता है और उसका एग फर्टाइल भी होता है। दोस्तों जो नॉर्मली लोग मास्टरबेट करते हैं वो एक साल के बाद ही अपने डॉग का करते हैं, तो आप लोग भी डिसाइड कर सकते हो। दोस्तों बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं कि जब उसकी फीमेल डॉग हीट पे आती है तो अपने मेल डॉग को उसके पास ही रखते हैं। इससे क्या होता है कि जब भी फीमेल डॉग हीट पे आती है तो उसके यूरिन से एक स्मेल आता है, जिसके वजह से मेल डॉग्स बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं और मेटिंग करना चाहते हैं। और एक्चुअली जो फीमेल डॉग होती है वो मेटिंग करने देती नहीं है। एटलीस्ट 9 से 10 दिन तक तो कोई भी फीमेल डॉग मेटिंग करने ही नहीं देगी किसी भी मेल डॉग को, और वो नीचे बैठ जाएगी। इसके वजह से क्या होगा, आठ दिन नौ दिन दस दिन ये मेल डॉग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहेगा, बहुत ज़्यादा, और बहुत ज़्यादा उस पर ट्राई करेगा, कोशिश करेगा, और तब तक तो अपना ये एनर्जी वेस्ट कर चुका होता है। नौ दस दिन के बाद जब फीमेल डॉग रेडी होती है मेटिंग के लिए तो इसके पास एनर्जी बचता नहीं है और ये मेटिंग कर नहीं पाता है। तो आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। जब आपके फीमेल डॉग हीट पे आ जाए तो अपने मेल डॉग को थोड़ा सा दूर हटा के रख दीजिए ताकि इसको उसका स्मेल ना पहुंच पाए। अब दोस्तों मैं एक मेडिसिन का नाम आपको बता रहा हूं जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और उसका रिजल्ट हम लोगों की टीम में कई सारे लोगों ने यूज़ किया तो सही रिजल्ट उसका मिला। आप लोग चाहो तो उसको ट्राई कर सकते हो। एक मेडिसिन है जिसका नाम है पेट प्रोड्यूसर। यहाँ पे आप देख सकते हो इमेजेस, पास वाले पेट शॉप में आपको मिल जाएगा। दोस्तों इस मेडिसिन का काम क्या है कि फर्स्ट टाइम जब आपका डॉग मेटिंग करेगा, एग को अच्छे तरीके से फर्टाइल होने में हेल्प करता है। दूसरा कि आपके डॉग को मेटिंग करने के लिए एक्साइटेड करता है, बहुत ज़्यादा इसके अंदर जो चॉइस है उसको इंक्रीज़ करता है, और साथ ही साथ मेरे अकॉर्डिंग स्टेमिना को भी बिल्ड करने में मदद करता है। तो आप लोग ये मेडिसिन ट्राई कर सकते। वैसे तो ये मेडिसिन फीमेल डॉग को भी दिया जा सकता है, मेल डॉग को भी दिया जा सकता है, लेकिन हम लोगों ने मेल डॉग पे ही ट्राई किया है। दोस्तों इसका लिंक यदि अमेजन पे मिलता है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग बाय कर सकते हो। और एडिशनली आप अपने मेल डॉग को यदि अच्छे तरीके से रखना चाहते हो तो उसका डाइटिंग अच्छे तरीके से कीजिए, खाना पीना, मल्टीविटामिन और calcium अच्छे तरीके से देते रहिए। दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो, कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप लोग बहुत ज़्यादा कंजूस हो चुके हो, कमेंट करके बताते नहीं हो कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। ऐसी हमारी अनेकों वीडियोस पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरीके में नीचे आपको सब्सक्राइब लिखा हुआ मिलेगा और बाद में बेल आइकन को भी दबा दें। दोस्तों हम लोग मिलते रहेंगे बहुत सारे वीडियोस में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।